गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम लोग फर्स्ट चैप्टर का क्वेश्चन आंसर सॉल्व करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर ए है, चूज द करेक्ट आंसर। आपको सही आंसर को चूज करना है, चुनना है। तो क्वेश्चन नंबर वन है, हु कुड नॉट स्लीप, कौन सो नहीं सका? ऑप्शन ए Tinku, बी माँ, सी पा। तो कौन नहीं सो सका? Tinku. तो आप Tinku को टिक करोगे। अब क्वेश्चन नंबर टू है, why did माँ not hear Tinku's words? माँ Tinku के शब्दों को क्यों नहीं सुनी? Option A she was very busy, वह बहुत बिजी थी। B she was fast asleep, वह गहरे नींद में थी। C she was far away, वह दूर में थी। तो सही आंसर है शी वाज फास्ट एस्लीप, वह गहरे नींद में थी। अब क्वेश्चन नंबर थ्री है, who was smiling down at Tinku? Tinku पर कौन मुस्कुरा रहा था? ऑप्शन ए माँ, B the moon, C Fury. तो सही आंसर है द मून। अब क्वेश्चन नंबर फोर है, what does Carry do at night? Carry रात में क्या करता है? Option A he dances, B he sings, C he chirps. तो सही आंसर है ही चिर्प्स। अब क्वेश्चन नंबर बी में देखिए, आंसर इन डिटेल, यहाँ आपको डिटेल में आंसर लिखना है। तो फर्स्ट नंबर एक सेंटेंस है, द नाइट इज ब्यूटीफुल, रात खूबसूरत है। तो यहाँ क्वेश्चन है A who said these words, इन शब्दों को, इन वर्ड्स को किसने कहा? तो Tinku ने कहा था। तो आप लिखोगे Tinku सेड दीज वर्ड्स। अब बी नंबर है, why did he feel that the night was beautiful? Tinku को क्यों महसूस हुआ कि रात खूबसूरत थी? तो आप आंसर लिखोगे because he saw the moon smiling down at him, क्योंकि उसने मून को देखा जो उस पर मुस्कुरा रहा था। अब क्वेश्चन नंबर टू है, name the animals that Tinku met that night. आपको उन, उन एनिमल्स का नेम बताना है जो उस रात Tinku से मिले। तो आप आंसर लिखोगे that night Tinku met Bholu the bat, Fury the fox, Molly the mouse and Carry the cricket. अब क्वेश्चन नंबर थ्री है, what did Tinku and his friends do? Tinku और उनके फ्रेंड्स ने क्या किया? तो आप आंसर लिखोगे Tinku and his friends jumped and rolled and played. Tinku और उसके फ्रेंड्स उछले, कूदे और खेले।
अब क्वेश्चन नंबर फोर है, why did Tinku stop playing? Tinku ने खेलना क्यों बंद कर दिया? तो आप आंसर लिखोगे, Tinku stopped playing because he was sleepy. Tinku ने खेलना बंद कर दिया क्योंकि उसे नींद आ रही थी। अब क्वेश्चन नंबर सी देखिए, थिंक एंड आंसर। आपको सोचना है और सोचकर आंसर लिखना है। The night is full of wonderful creatures. Why does Tinku say this? रात अद्भुत प्राणियों से भरी है, ऐसा Tinku क्यों कहता है? तो आप आंसर लिखोगे, Tinku says these words because he is surprised to see many animals at night. Tinku in in words को कहता है क्योंकि वह रात में बहुत से एनिमल से मिलकर सरप्राइज्ड है। नो your values. अब यहाँ देखिए D number, Tinku is a lamb and his friends are the the bat, the fox, the mouse and the cricket. Tinku एक लैम्ब है और उसके फ्रेंड्स बैट, फॉक्स, माउस और क्रिकेट हैं। They are all different animals yet they play together happily. वे सभी लोग अलग-अलग एनिमल्स हैं, फिर भी वे सब एक साथ खुशी से खेलते हैं। तो यहाँ क्वेश्चन है, do all your friends look the same? क्या आपके सभी फ्रेंड्स एक जैसा दिखते हैं? तो यहाँ आपको यस या नो में आंसर लिखना है। अब नेक्स्ट है, were they all born in the same city? क्या वे सभी लोग एक ही सिटी में जन्म लिए थे? यहाँ भी आपको यस या नो में आंसर लिखना है। फिर नेक्स्ट है, are you all happy to play together? क्या आप सभी लोग एक साथ खेलकर खुश हो? यहाँ भी आपको यस या नो में आंसर लिखना है। अब नेक्स्ट पेज आएंगे, ग्रामर। यहाँ हम नाउन के बारे में पढ़ेंगे। A noun is a naming word. It names a person, a place, a thing and animal. Noun एक नेमिंग वर्ड है जो किसी पर्सन, प्लेस, थिंग और एनिमल के नेम को बताता है। जैसे राम जो एक पर्सन नेम है, पटना जो एक प्लेस नेम है, टेबल जो एक थिंग नेम है, लायन जो एक एनिमल नेम है। तो ये किसी भी नेम को, किसी भी चीज़ के नेम को बताता है, उसे हम नाउन कहते हैं। आप अपने आसपास जितनी भी चीज़ें देखते हो, जैसे cat, dog, pen, pencil, chair, table, ये सभी नाउन हैं।
अब है नेक्स्ट कॉमन नाउन। तो कॉमन नाउन वैसे नाउन को कहते हैं जो किसी पर्सन, प्लेस, थिंग और एनिमल के संपूर्ण जाति को बताता है या किसी स्पेशल पर्सन, प्लेस, थिंग और एनिमल को नहीं बताता है। जैसे गर्ल, तो गर्ल कहने से यहाँ किसी भी लड़की के बारे में यहाँ कहा जा रहा है, लेकिन अगर हम गर्ल में कोई नेम ले लेते हैं जैसे सीता, गीता, तो ये स्पेशल हो गया, तो ये कॉमन नाउन नहीं है। तो यहाँ गर्ल जो एक कॉमन नाउन है, इसी तरह कंट्री, रिवर, सिटी, ये सब कॉमन नाउन के एग्जाम्पल्स हैं। It begins with a small letter. Common noun हमेशा स्मॉल लेटर से स्टार्ट होता है। आप जब भी कभी कॉमन नाउन किसी सेंटेंस में लिखोगे तो आप हमेशा स्मॉल लेटर से ही स्टार्ट करोगे। अब नेक्स्ट है proper noun. A proper noun is a special name for a person, a place, a thing and animal. Proper noun वैसे नाउन को कहते हैं जो किसी खास पर्सन, प्लेस, थिंग और एनिमल के नेम को बताता है। जैसे गीता जो एक गर्ल में एक नेम है, पटना जो सिटी का एक नेम है, इंडिया जो कंट्री का एक नेम है। इस तरह गीता, पटना, इंडिया ये सब प्रॉपर नाउन है और गर्ल, सिटी, कंट्री ये सब कॉमन नाउन है। जो किसी स्पेशल नेम को बताता हो वो प्रॉपर नाउन है, और जो किसी जाति के बारे में बताए जैसे वो कॉमन नाउन है। जैसे अगर गर्ल है तो गर्ल एक कॉमन नाउन है और उसमें जो नेम है जैसे सीता, रीता, वो प्रॉपर नाउन है। इसी तरह अगर कोई कंट्री का नेम है जैसे इंडिया, जापान, तो ये प्रॉपर नाउन है और कंट्री जो हो गया वो कॉमन नाउन है, क्योंकि कंट्री से किसी भी देश के बारे में यहाँ कहा जा रहा है। It always begins with a capital letter. Proper noun हमेशा कैपिटल लेटर से स्टार्ट होता है। आप कभी भी सेंटेंस में अगर प्रॉपर नाउन आए तो आप उसे कैपिटल से स्टार्ट करोगे। जैसे यहाँ एग्जांपल है Tinku, जो एक लैम्ब का नेम है, इसलिए यहाँ पे Tinku का फर्स्ट लेटर कैपिटल से लिखा गया। इसी तरह फ्यूरी, चेन्नई, ये सब प्रॉपर नाउन के एग्जाम्पल्स हैं। अब यहाँ क्वेश्चन है, match the common nouns and the proper nouns to the correct pictures. आपको कॉमन नाउन और प्रॉपर नाउन को सही पिक्चर से मैच करना है। तो आप देख रहे हो लेफ्ट साइड जितने भी वर्ड्स हैं जैसे lamb, cricket, girl, building, park, ये सब कॉमन नाउन्स हैं। और राइट साइड जितने भी वर्ड्स देख रहे हैं जैसे carry, Tinku, green park, Cinderella, Taj Mahal, ये सब प्रॉपर नाउन्स हैं। तो यहाँ फर्स्ट है लैम्ब, तो आप लैम्ब को लैम्ब के पिक्चर से पहले मैच करोगे। तो यहाँ किया गया है, देख रहे हो आप, ये लैम्ब का पिक्चर है तो लैम्ब को लैम्ब के पिक्चर से मैच किया गया है।
तो अब इस पिक्चर को आप उसके नेम से मैच करोगे। तो आपने पढ़ा कि उस आपने स्टोरी में पढ़ा कि लैम्ब का क्या नेम था? Tinku. तो यहाँ लैम्ब के पिक्चर को Tinku से मैच किया गया है। ठीक उसी तरह सेकेंड नंबर देखिए क्रिकेट। तो यहाँ आपको क्रिकेट को क्रिकेट के पिक्चर से मैच करना है। तो यहाँ है क्रिकेट का पिक्चर, तो आप इसे इस तरह से मैच करोगे और आप इस इस पिक्चर को इसके नेम से मैच करोगे। तो इस क्रिकेट का क्या नेम था स्टोरी में? कैरी। तो यहाँ आप कैरी से मैच करोगे। इसी तरह आप गर्ल है तो आप गर्ल के पिक्चर से इसे मैच करोगे और गर्ल का क्या नेम है? सिंड्रेला। तो आप इस पिक्चर को सिंड्रेला से मैच करोगे। इस तरह आप इसे कंप्लीट करोगे। अब नेक्स्ट वीडियो में हम आगे का आगे का क्वेश्चन देखेंगे। Thank you.